इस वीडियो के अंदर हम आपको कक्षा बारहवीं हिंदी साहित्य का आपके ardhvarshik परीक्षा 2022-23 के लिए 100% real paper बता रहे हैं आपको। आप सबको पता है कि जो भी हम क्वेश्चन बताते हैं वो गलत क्वेश्चन नहीं बताते, आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप सबने भी देखा होगा कि बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि सर आपने जो बताया उसमें से 100% जो आपने बताया वैसा का वैसा आ गया। कोई बच्चे कह रहे हैं कि सर 50% प्रश्न मिले और कोई बच्चे कह रहे हैं कि सर मिला ही नहीं है, आप तो गलत वीडियो बनाते हो, फेक वीडियो बना रहे हो। तो आपको बता दें वो फेक वीडियो नहीं है, हम बहुत अच्छे क्वेश्चन आपको बता रहे हैं। अब सभी जिलों के अंदर क्या होता है, राजस्थान में ardhvarshik का पेपर अलग आता है, सभी का पैटर्न अलग है, पर सिलेबस सबका सेम है पर पैटर्न सबका अलग है और अलग अलग पेपर आता है। बोर्ड का पेपर ही सभी जिलों में सेम आता है, बाकी ardhvarshik का अलग अलग आता है। इस वजह से तो किसी जिले में तो हमारे 100% बैठ रहे हैं सवाल, तो किसी जिले में आपके देखो 50% बैठ रहे हैं, किसी जिले में 80% बैठ रहे हैं और किसी जिले में समझो 20% बैठ रहे हैं। तो अब इसमें हमारी गलती नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि आपके प्रश्न बैठे तो आपको एक तो पहले पूरी वीडियो देखनी चाहिए। एक तो बच्चे पूरी वीडियो नहीं देखते हैं और फिर वो अपने जिले का नाम बताते हैं कि सर हमारे जिले में आए ही नहीं, उनका पेपर जब हम देखते हैं तो पता चलता है कि उसमें से वीडियो में से लगभग 5 से 10 क्वेश्चन आए। अब इतनी छोटी वीडियो से 5 से 10 क्वेश्चन मिल रहे हैं, और क्या चाहिए, इतना ईजी कर दिया आपके लिए। बिना तैयारी के केवल 10 से 15 मिनट की वीडियो देखकर आपके इतने अच्छे नंबर आप ला पा रहे हैं, तो ये आपके लिए बेस्ट है। अगर 70 में 70 लाना है तो इस वीडियो को देखो। ये हम क्यों कहते हैं, क्योंकि देखो किसी जिले में 100% पूरा का पूरा पेपर आ जाता है 70 नंबर का, और किसी जिले में 50 नंबर का ही पेपर आ रहा है 70 में से। तो अब इसमें हमारी गलती नहीं है, ये ardhvarshik का सभी जिलों में थोड़ा डिफरेंट आता है। ये आपकी तैयारी के लिए बेस्ट है। बाकी आप जो अपनी तैयारी कर रहे हैं वो तो करते रहो, साथ में इस वीडियो को भी देख लो तो आपकी तैयारी में चार चांद लग जाएंगे, क्योंकि आपने वो क्वेश्चन देख लिए जो मोस्ट रिपीटेड है, यानी जो एग्जाम में पूछे जाएंगे, सभी जिलों के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। अब किसी जिले में ज़्यादा बैठेगा, किसी में कम, अब इसमें हमारी गारंटी नहीं है, ठीक है ना। तो अब देखो आज हम आपको कक्षा 12वीं हिंदी साहित्य का बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना क्योंकि इसमें से प्रश्न बैठ सकते हैं आपके पेपर के अंदर भी। तो सभी जिलों के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो पहला प्रश्न आप देख सकते हैं, सब याद भी करते हुए चलना है, वीडियो को 2 से 3 बार देख लो, याद हो जाएगा। ये हम इसलिए कहते हैं ताकि आपको याद हो जाए सारे, आपको लिखना ना पड़े। तो वीडियो को 2-3 बार देख लो, याद हो जाएगा, फिर एग्जाम में आएगा तो आप डायरेक्ट कर लेंगे। तो देखिए, देवसेना मालव नरेश बंधु वर्मा की थी, ठीक है। तो क्या थी वह, तो आप सबको पता है जो देवसेना मालव नरेश बंधु की क्या थी, बहन थी। कौन थी, बहन थी, ठीक है ना। आगे देखिए आप, सरोज स्मृति गीत है। सरोज स्मृति गीत कौन सा है, तो व्यंग्य गीत है, स्मृति गीत है, आनंद गीत है या शोक गीत है। तो आप सबको पता है कि जो सरोज स्मृति है वो एक शोक गीत था, ठीक है ना, सरोज की स्मृति में लिखा गया था वो गीत। तीसरा देखें आप, शुक्ल जी के समवयस्क मित्रों को हिंदी प्रेम मंडल का नाम लोगों ने रख दिया था। तो देखिए आप, निरसंदेह लोग, ठीक है ना। तो देखो जो शुक्ल जी थे उसका समवयस्क मित्रों की हिंदी प्रेम मंडली का नाम क्या रखा था, निसंदेह लोग, ठीक है ना, निसंदेह लोग।
चौथा देखें आप, घड़ी के दृष्टांत से लेखक ने व्यंग किया तो किस पर किया? धर्म उपदेशकों पर। किस पर? धर्म उपदेशों पर। ठीक है, उपदेशकों पर, धर्म उपदेशकों पर किया था। अब देखो आपके या तो देखो एक नंबर का प्रश्न ऐसे पूछ लेगा और चाहे तो ऑप्शन भी दे सकता है, डायरेक्ट ऐसे पूछ ले घड़ी के दृष्टांत से लेखक ने व्यंग किया था, किस पर किया था, तो ऐसे पूछ ले आपसे, तो ऑप्शन ना दे, तो इसलिए आपको दो तीन बार वीडियो देखनी याद हो जाएगा आपको। और सारे मोस्ट इंपोर्टेंट है, एक भी प्रश्न मत छोड़ना वरना बाद में पछताओगे। एग्जाम बाद देने के बाद आते हो फिर कहते हो कि सर इसमें से मिला पर हमने देखी नहीं पहले वीडियो, आप तो लेट वीडियो डाली। बहुत से बच्चे तो ऐसे भी महान पुरुष है कि देखो वीडियो तो डाल दी हमने आज, और फिर वो पेपर देने के बाद कल देखते हो और कहते हैं कि अब क्या डाल रहे हो। अरे भाई पहले ही पेपर डाल रखी है, पहले एक बार डेट तो देख लो कि पहले ही बता दिया हमने पेपर। तो ये है आपका। देखो अब पांचवा प्रश्न, सन खाली स्थान के लगभग ब्रजमोहन व्यास कौशाम्बी गए थे। कब गए थे? आप सबको पता है 1936 में। कब गए थे? 1936 में, ठीक है ना, 1936 में ब्रजमोहन व्यास कौशाम्बी गए थे। सारे प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखें आप छठा, बालक ने इनाम में खाली स्थान मांगा था, क्या मांगा था? ये आप कमेंट करेंगे, बहुत इजी सवाल है, ये आप कमेंट करके बताएं। सातवां देखें आप, कंठ रुकता जा रहा है, आ रहा है, खाली स्थान देखो, क्या आ रहा है? काल। कंठ रुकता जा रहा है, आ रहा है काल देखो, ठीक है ना। आगे देखें आप, प्रयाग संग्रहालय के नवीन विशाल भवन का उद्घाटन खाली स्थान ने किया था। तो किसने किया था? तो आप सबको पता है जो प्रयाग संग्रहालय था उसका नवीन विशाल भवन का उद्घाटन किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू ने। किसने किया? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है। तो प्रयाग संग्रहालय के नवीन विशाल भवन का उद्घाटन जवाहरलाल नेहरू जी ने किया था, याद भी करते जाएं। नौवा देखें हम, यह दीप अकेला में दीप व्यक्ति, ठीक है, व्यष्टि और व्यक्ति का प्रतीक है, तो हाँ या ना? तो हाँ है, इसमें राइट उत्तर हो जाएगा। आगे देखें आप दसवां, निराला की पुत्री का लालन पालन उनकी नानी के घर हुआ था। क्या ये सही है कथन? ये सही है बिल्कुल कि निराला जी की जो पुत्री थी उनका लालन पालन कहाँ पे हुआ था? नानी के घर पे हुआ था, ठीक है ना। ग्यारहवां प्रश्न देखें आप, भारत को जयशंकर प्रसाद ने अनजान अतिथियों को आश्रय देने वाला देश कहा है, तो क्या सत्य है? हाँ। तो देखें आप, भारत जो है उसको जयशंकर प्रसाद ने क्या कहा? अनजान अतिथियों को आश्रय देने वाला देश, जो बाहर से आए हुए लोगों को भी अपने जगह देता है भारत, ठीक है, भारत उसको रहने का स्थान देता है, तो हाँ इसमें आ जाएगा। आगे देखिए आप, आगे आपको बहुवैकल्पिक प्रश्नों में ये दिया हुआ है, सही जोड़े मिलान का प्रश्न है आपके। तो देखिए इसमें रचना दी रखी है और लेखक का नाम दे रखा है, तो कौन सी रचना किस लेखक ने लिखी है याद भी करते चले, क्योंकि क्या पता आपके मिलान ना है, आपसे ऐसे पूछ ले सवंदिया रचना किसने लिखी, तो सवंदिया रचना किसने लिखी, तो आपको याद होना चाहिए कि फणीश्वरनाथ रेणु ने लिखी थी, ठीक है। ऐसे ही आपसे पूछ ले कुछ भी कि देवसेना का गीत किसने लिखा, तो जयशंकर प्रसाद ने लिखा, याद होना चाहिए जयशंकर प्रसाद का गीत क्या था नाम, तो देवसेना का गीत, ठीक है ना। तो देवसेना का गीत किसने लिखा, तो जयशंकर प्रसाद ने लिखा। सवंदिया किसने लिखी, तो आप सबको पता है फणीश्वर नाथ रेणु ने लिखी, ठीक है। सरोज स्मृति, अभी आपने पढ़ा सरोज स्मृति, ठीक है, तो ये किसने लिखी, तो ये लिखी है सूर्यकांत त्रिपाठी ने। किसने लिखी है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने, ठीक है ना? निराला भी पूछ सकता है, खाली निराला लिख दे और आपको बताना हो तो निराला, ठीक है ना? निराला उनकी उपाधि थी। आगे देखें आप। <clears throat> आगे आपको दे रखे प्रश्न, अपठित पद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित अतिलघुत्तरात्मक प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो ये आपको पद्यांश दे रखा है, इसको आपको पढ़ना है और इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। अब पद्यांश सब में अलग आ सकता है क्योंकि अपठित है। आप सबको पता है अपठित मतलब क्या होता है, जो आपने कभी नहीं पढ़ा हो। तो अब सेम टू सेम भी मिल सकता है आपके पेपर के अंदर और चाहे तो अलग भी दे सकता है आपका पेपर जो आपके डिस्ट्रिक्ट में अलग भी आ सकता है। तो इसको छोड़ सकते हो आप, इसकी तैयारी मत करो। जो प्रश्न उत्तर है उन सब की तैयारी करनी है आपको। अभी हमने बाकी छोटे छोटे प्रश्न बता दिए। पंद्रवा देखें आप, बड़ी बहुरिया उसमें मायके संदेश को क्यों भेजना चाहती है? ठीक है, अपने मायके को संदेश क्यों भेजना चाहती है? और ये देखो, पसोबा की प्रसिद्धि का क्या कारण है और लेखक कहाँ क्यों जाना चाहता है? ठीक है, वहां क्यों जाना चाहता है? सोलवा देखिए, बालक बच गया लघु कथा का क्या संदेश है? बालक बच गया जो लघु कथा है उसका क्या संदेश था, ये भी आपको बताना है। आगे देखें आप, घड़ी के पुर्जे कहानी का उद्देश्य क्या है? घड़ी के पुर्जे कहानी का उद्देश्य क्या है? या दिमाग में सोचते हुए चलें, अगर आपको याद है तो अपने माइंड में सोच लें कि इसका स्ट्रक्चर क्या है इस आंसर का। ठीक है, ज़्यादा अभी टाइम आपके पास कम है तो आप ऐसे स्ट्रक्चर सोच सकते हो, और जिसमें बिल्कुल आपको आइडिया ही नहीं आ रहा है तो उसको एक बार आप किताब खोल के पढ़ लें। रामचंद्र शुक्ल का लेखक परिचय लिखिए। ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट है रामचंद्र शुक्ल का लेखक परिचय। ठीक है, और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का भी लेखक परिचय और जयशंकर प्रसाद का कवि का परिचय। ठीक है, ये तीनों के जो हमने नाम बताए इन तीनों का लेखक परिचय में से एक आपके हंड्रेड परसेंट आ सकता है। आगे देखिए आप अठारवा, ये दीप अकेला कविता का मूल भाव क्या है? ऐसे भी पूछेगा सवाल, मूल भाव पूछेगा जिसमें आपको पाठ का सार बताना होगा। तो मूल भाव क्या है यह दीप अकेला कविता का, तो ये आपको बताना है। आगे देखें आप, खाली कटोरों में बसंत का उतरना पंक्ति में कवि का क्या तात्पर्य है, ये भी आपको बताना है। आगे देखें आप, माधुर्य गुण की परिभाषा। ठीक है, आपके ये भी पूछा जाएगा माधुर्य गुण, ओज गुण। ठीक है, ये देखो ओज गुण की परिभाषा, माधुर्य गुण की परिभाषा, उदाहरण सहित भी पूछ सकता है, तो उदाहरण भी एक एक उदाहरण तो कम से कम याद होना चाहिए। ठीक है ना, गुण में एक एक उदाहरण भी याद होना चाहिए। और देखो काव्य दोष किसे कहते हैं, परिभाषा लिखे। यहाँ पे ये भी पूछ सकता है काव्य गुण किसे कहते हैं, उसकी परिभाषा लिखे। तो ये दोनों आपको आने चाहिए। ठीक है ना, और त्रुटि कर्तृत्व दोष की परिभाषा लिखिए, ये शायद कम चांस है पर अगर टफ देना हो तो ये दे सकता है। श्रुति कर्तृत्व दोष का परिभाषा लिखिए। बाकी ऐसा डायरेक्ट आपके दोष का नाम देके पूछेगा नहीं, ये पूछ लेगा कि काव्य दोष किसे कहते हैं, ये प्रश्न आ सकता है। गीतिका छंद की परिभाषा मोस्ट इंपोर्टेंट है, हर बार रिपीट होता है। गीतिका, हरी गीतिका छंद की परिभाषा, गीतिका छंद हो गया, हरी गीतिका छंद हो गया, सवैया हो गया, ठीक है, ये सब आपसे बार बार पूछते हैं। इस पर हमने देखो छंद पर एक वीडियो बना रखी, बहुत ही शानदार है, चैनल पर मिल जाएगी। छंद पर वीडियो है एक तो बहुत शानदार, और एक अलंकार पर भी वीडियो है आपके, तो अलंकार वाली वीडियो भी आप देख सकते हो। छंद अलंकार पर बहुत शानदार वीडियो देखते ही याद हो जाएगा, तो फिर आप तुरंत इसका उत्तर लिख पाएंगे।
आगे देखें आप, फिर आपको दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न दिए जाएँगे तो ये आपके तीन तीन नंबर के तो इनको भी आपको, अब देखो पैटर्न भी हर ज़िले में थोड़ा थोड़ा अलग आ रहा है, ये भी बता देते हैं आपको। जो पैटर्न है उधर हर ज़िले में अलग आ रहा है, कहीं पे तो एमसीक्यू क्वेश्चन आ रहे हैं मतलब ऑब्जेक्टिव वाले क्वेश्चन आ रहे हैं पाँच छः और कहीं पे तो एमसीक्यू आ ही नहीं रहा है बिल्कुल भी तो ये सब पे वेरी करता है, पर इनमें से क्वेश्चन ज़रूर आपको देखने को मिलेंगे तो ये सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से तैयार करने हैं। ये देखो आप, ये सारे क्वेश्चन, निबंध इन चारों को तैयार कर लेना, काम हो जाएगा, एक बार पढ़ के जाना निबंध। पढ़ के जाओगे तो दिमाग में याद रहेगा तो आप इजीली उसका स्ट्रक्चर बना के अच्छे से लिख पाएँगे। शिक्षा का अधिकार पर निबंध, ठीक है। दूसरा देखिए, जल संरक्षण आज की आवश्यकता, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, राजस्थान की सभ्यता और संस्कृति, तो ये सब आप तैयार कर लेना। और देखिए हम ये आपके समाचार लेखन में किस शैली का प्रयोग किया जाता है उसका भी आपसे पूछ सकता है, ठीक है। पत्रकारिता लेखन में किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, मोस्ट रिपीटेबल है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है और मोस्ट रिपीटेबल क्वेश्चन है ये, बार बार पूछेगा आपसे। तो ये सब इनमें से एक भी प्रश्न मत छोड़ना। अगर ये सारे प्रश्न आपने तैयार कर लिया ना तो समझो सत्तर में से फिफ्टी प्लस तो इजीली आ जाएँगे, फिफ्टी प्लस तो इजीली आ जाएँगे। और अगर पूरा सही पूरा का पूरा पेपर आ गया सेम टू सेम तो सत्तर में से सत्तर इजीली आ जाएँगे। इसको पूरा तैयार कर लेना क्योंकि भरोसा नहीं कुछ भी प्रश्न आ सकता है इनमें से, ठीक है। आप आगे आगे कर लो और पीछे पीछे के छोड़ दो तो फिर आपको पता चले कि पीछे पीछे तो सारे आगे और आगे आगे के आए नहीं। तो ऐसे भी हो सकता है कि आगे आगे से तो दो तीन ही आए और पीछे पीछे से तो हमारे देख लो आठ दस क्वेश्चन आ रहे हैं और हमने वो तैयार ही नहीं किए। तो ऐसे गड़बड़ मत करना, तैयार कर लेना। और आपको देखो इन सबको तैयार करना है और अगर इनमें से कोई प्रश्न का उत्तर नहीं मिल रहा है तो कमेंट कर देना। और आप चाहो तो कमेंट करके भी इनका उत्तर बता सकते हो, दूसरे बच्चों का ही फायदा होगा। किसी को समझो ये वाला प्रश्न आता है, किसी को ये वाला प्रश्न आता है, तो आप कमेंट कर दें। आजकल तो हिंदी टाइपिंग का भी आ गया है, आप उसमें बोलकर भी बोलेंगे तो हिंदी टाइप हो जाएगा, तो उसमें आप लिख दें कमेंट के अंदर। तो इनका उत्तर अगर आप कमेंट में लिखेंगे तो आपकी भी तैयारी हो रही है, सामने वाले की भी तैयारी हो रही है। और अगर उत्तर गलत होगा तो हम बता देंगे कि ये उत्तर गलत है, इसको इस तरीके से नहीं लिखना चाहिए, तो आपको कमेंट में भी रिप्लाई दे देंगे, ठीक है। और सबका सोल्यूशन करना अभी पॉसिबल नहीं क्योंकि बहुत सारे पेपर हमारे पास आ रहे हैं और सभी बच्चों को पेपर चाहिए और सभी बच्चे बहुत ज़्यादा कमेंट भी कर रहे हैं, मैसेज भी कर रहे हैं कि सर पेपर लाओ, तो इसलिए अभी पूरे का सोल्यूशन करना पॉसिबल नहीं है। बाकी हम सोल्यूशन कर देते हैं। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और किस वीडियो चाहिए, किस विषय का पेपर चाहिए वो भी कमेंट कर देना, वो भी आपको मिल जाएगा।